Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और अब हम लोग शुरू करेंगे इंडियन पॉलिटी का अगला लेक्चर और वो है आपका Fundamental Rights. इसके पहले के वीडियो में आप लोग या हम लोग क्या कवर कर चुके हैं, इसके पहले के वीडियो में हम लोग आर्टिकल वन टू फोर को कवर अप कर चुके हैं, जैसे कि आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। और उसके बाद हम लोग इसके पहले के फोल्डर्स में आपको दिख जाएगा आर्टिकल फाइव टू इलेवन कवर अप कर चुके हैं, जो कि किससे रिलेटेड है आपकी, it is related to the citizenship of India. अब हम लोग जो है इस वीडियो में या इस फोल्डर में आपको पार्ट थर्ड जो है वो आपको मिलेगा और इस फोल्डर में आपको सारे आर्टिकल जो हैं ट्वेल्व टू थर्टी फाइव उनके बारे में आपको सारे जो वीडियो लेक्चर्स हैं वो मिलेंगे। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आर्टिकल ट्वेल्व और थर्टीन जो है वो हम लोग सबसे लास्ट में लेंगे, क्योंकि ट्वेल्व और थर्टीन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, शुरू में समझ में नहीं आता है, लेकिन जब एक बार आप बाकी के सारे Fundamental Rights को समझ लेते हैं तो ट्वेल्व और थर्टीन समझना थोड़ा सा आसान हो जाता है। ठीक है, तो <clears throat> शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग लेते हैं क्या, हिस्ट्री ऑफ Fundamental Rights की। तो हेडिंग डाल दीजिएगा आप लोग क्या, हिस्ट्री ऑफ Fundamental Rights. ठीक है, तो हिस्ट्री आप लोगों ने डाल दी होगी, हिस्ट्री ऑफ Fundamental Rights. चलिए, इसमें पहला पॉइंट लिखेंगे आप लोग हिस्ट्री ऑफ Fundamental Rights में, लिखिएगा the concept of fundamental rights was first introduce, जैसा मैं डिक्टेट कर रहा हूं वैसा लिखेंगे, the concept, the concept of fundamental rights was first introduce, was first introduce in Britain, सबसे पहले वहीं पर आया था, इन ब्रिटेन इन ट्वेल्व फिफ्टीन। ठीक है, ट्वेल्व फिफ्टीन में माना जाता है कि पहली बार जो है ये आपका Fundamental Rights का जो कॉन्सेप्ट है वहां पर आया था। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। उस समय वहां के जो राजा थे यानी कि किंग थे, किंग जॉन या किंग जॉन जो थे उन्होंने इसको पास किया था, इस पे साइन किए थे, किंग जॉन ने इसको पास किया था। ठीक है, देन अगला पॉइंट बना के लिखेंगे, in sixteen eighty nine, in sixteen eighty nine, in sixteen eighty nine bill of rights, bill of rights, bill of rights introduce in Britain. ठीक है, bill, bill of, bill of rights, bill of rights introduce in Britain, यानी कि जो पहली बार ब्रिटेन में ही जब कॉन्सेप्ट ऑफ Fundamental Rights आया, उसी को और बढ़ा के, उसी को और अच्छा पावरफुल करके सिक्सटीन एटी नाइन में जो है बिल ऑफ राइट्स जो है वो ब्रिटेन में लाया गया। ठीक है, आप कह सकते हो कि ये एक मेजर आपका रिटर्न डॉक्यूमेंट था। ठीक, देन आपका नेक्स्ट पॉइंट बना के लिखेंगे, in seventeen eighty nine, in seventeen eighty nine the declaration of rights of man and citizen, मैं पूरा लिख देता हूं आप लोगों के लिए, the declaration, Declaration, the declaration of rights, ठीक है, the declaration of rights of man and citizen, man and citizen, declaration of rights of man and citizen introduce in France. यानी कि फ्रांस में जो है आप कह सकते हो कि जो Fundamental Rights का कॉन्सेप्ट था वो पहली बार 1789 में इंट्रोड्यूस हुआ। ठीक है, ये थोड़ा सा आप लोग को ध्यान रखना है। देन अगला पॉइंट बना के लिखिए, नेक्स्ट पॉइंट करके, in 1791, in 1791 bill of rights, ठीक है, bill of rights, bill of rights introduce in America. कहां पर इंट्रोड्यूस हुआ आपका? अमेरिका में इंट्रोड्यूस हुआ। तो आप जैसे देख रहे हैं आपका पहली बार ब्रिटेन में आपका आया, फिर उसके बाद फ्रांस ने इसको अपने यहाँ, ठीक है, इंट्रोड्यूस किया, और फिर उसके बाद आपका देखें अमेरिका ने भी इस चीज को क्या किया, अपने यहाँ 1791 में बिल ऑफ राइट्स के थ्रू जो है वो इंट्रोड्यूस किया। ठीक है, तो ये कहानी थोड़ा सा हम लोग को ध्यान में रखनी पड़ती है कि कहाँ पहली बार किस तरीके से आया। अब इसी को अगर हम अपने इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपेयर करें तो अगला पॉइंट बना के लिखिएगा, in India, in India the concept of fundamental rights demanded in 1895. In India the concept, the concept of fundamental rights, वो बात अलग है कि पूरी नहीं की थी, the concept of fundamental rights demanded, demanded in 1895। ठीक है, हमारे यहाँ 1895 में इनडायरेक्टली तरीके से ये मांग जो है वो की गई थी। ठीक है, फिर अगला पॉइंट बना के लिखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, INC Indian National Congress also demanded fundamental rights, also demanded fundamental rights from 1917 to 1919। ठीक है, उन्होंने भी डिमांड की फ्रॉम 1917 टू 1919। फिर नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, अगला पॉइंट करके लिखिए, इन 19, थोड़ा सा और आगे कर देता हूं मैं इसको, हाँ, इन 1925, इन 1925 एनी बेसेंट, ये आयरलैंड से हमारे भारत में आके रही थी, Annie, Annie Besant also demanded fundamental rights. पूरा वर्ड लिखेंगे जैसे मैं बोल रहा हूं आपको। In 1925 Annie Besant also demanded, Annie Besant also demanded fundamental rights, fundamental rights through, किसके थ्रू उन्होंने डिमांड रखी सबके सामने, through Commonwealth of India bill, through Commonwealth Wealth of India bill, ठीक है, through Commonwealth of India bill, ठीक। तो आ सकता है भाई Commonwealth of India bill के थ्रू किसने फंडामेंटल्स की डिमांड को रखा या डिमांड किया कि मिलना चाहिए, और कब किया, तो 25 में आपको टिक करके आना है। अब अगला पॉइंट बना के लिखेंगे, in 1928, in 1928, in 1928 Motilal Nehru, Motilal Nehru, Motilal Nehru also demanded fundamental rights, ठीक है, Motilal Nehru also demanded fundamental rights through Nehru report, through Nehru report आप याद रखेंगे, पढ़ेंगे हम लोग इसको मॉडर्न इंडिया में, थ्रू नेहरू रिपोर्ट, ठीक है, नेहरू रिपोर्ट के थ्रू उन्होंने ये फंडामेंटल राइट्स की डिमांड जो है वो सबके सामने रखी, ठीक है। देन अगला पॉइंट में बना के लिखेंगे, आ, महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी जी, ठीक है, also demanded fundamental rights, also demanded, Mahatma Gandhi ji also demanded fundamental rights in किसमें, in second round table conference. पूरा वर्ड लिखेंगे आप लोग sentence, Mahatma Gandhi also demanded fundamental rights in second round table conference, ठीक है, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लिख लो, ये कब हुई थी, 1931 में हुई थी, तो वहां भी हमने अपनी ये डिमांड रखी, ठीक है। फिर अगला लिखेगा नेक्स्ट आपका करके, in 1945, in 1945 Tej Bahadur Sapru, Tej Bahadur Sapru, ठीक है, Tej Bahadur Sapru also demanded the fundamental rights या सपोर्टेड द फंडामेंटल राइट्स, ठीक है, supported the fundamental rights, fundamental rights. तो देखिए इस तरीके से आपके ये जो हिस्ट्री रही है वर्ल्ड लेवल पे और जो आपकी हिस्ट्री रही है इंडिया के लेवल पे, ये हमको पढ़नी होती है कि किस तरीके से फंडामेंटल राइट्स का इवोल्यूशन या जो ओरिजिन है वो आपको हुआ। ऐसा नहीं हो कि रातों रात जो है आपको क्या मिल गया हो, सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स मिल गए हो। इट विल टेक टाइम, थोड़ा बहुत टाइम तो लगा हम लोग, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला लिखेंगे। नाउ ये जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं इनको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरीके से डिवाइड किया जैसे आप देख रहे हैं, तो इसको लिख लीजिए। फंडामेंटल राइट्स जैसे मैं डिक्टेट कर रहा हूं वैसे आप लिखेंगे। Fundamental rights broadly divided into, fundamental rights broadly divided into, ठीक है, पहला आप लिखेंगे फर्स्ट आपका जो है right to equality, left hand side पे लिखेंगे राइट टू इक्वालिटी। ये है आपका कहाँ से कहाँ तक, ये आपको याद करना आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक, ठीक है। उसके बाद है आपका सेकंड आप लिखेंगे राइट टू फ्रीडम, ठीक है, ये आपका है आर्टिकल 19 से लेकर 22 तक, ठीक। उसके बाद थर्ड जो आपका है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, ठीक है, ये आपका है आर्टिकल 23 और 24, ठीक है। देन, uh, फोर्थ आपका है right to freedom of religion, ठीक है, freedom of religion that is from 25 to 28, ठीक है, बहुत सारी रिलीजियस फ्रीडम दे रखी है। उसके बाद फिफ्थ आप ये मान के चलें that is cultural and educational right, ठीक है, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, ये है आपका आर्टिकल 29 टू 30, ठीक है, पूरी लिबर्टी आप किसी भी रीजन, रिलीजन, कास्ट को सबको मिलता है ये फंडामेंटल राइट्स। एंड सबसे आखिरी में आपका हो गया जो है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, सिक्स्थ आप मान के चलें कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, जो कि आपका आता है किसमें, आर्टिकल 32 के अंडर में आता है, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से आपका जो फंडामेंटल राइट्स है 12 टू 35 जो है आप देख रहे हैं वो हम पढ़ते हैं। इसमें 33, 34, 35 भी मैं आपको बताऊंगा एक एक लाइन में क्या क्या है, कई बार आपके एग्जाम में आ जाते हैं। बट बाकी के जो आपके ये आर्टिकल हैं 14 से लेकर मोटे मोटे तौर से 32 तक, इसको थोड़ा सा हमको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि डिटेल्स में यानी कि जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं related to the fundamental rights वो आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है बच्चों। तो चलिए फिर अगले लेक्चर से एक एक करके सबसे पहले हम लोग राइट टू इक्वालिटी को पिकअप करेंगे, फिर राइट टू फ्रीडम को पिकअप करेंगे, ऐसे करके छह आपको राइट डिटेल में चल के हम लोग धीरे धीरे क्या करते आएंगे, डिस्कस करते जाएंगे।